जैश्री राम 16 माई को मंगलवार है ये जैश्ट मास का दूसरा मंगलवार है इसलिए से बड़ा मंगलवार भी कहते हैं इस दिन अगर आप बाला जी की फुजार्श ना करते हैं और कुछ उपाय करते हैं तो आपके घर से नेगेटिविटी बुरी शक्तियां आपके घर में जो बसे है आपके परिशान करी है वो सब दूर हो जाएगी कि तंत्रमंत्र किसी का किया कराया आवशी करन नित्यादी की घर में किसी को बुरा स्वापनाते हैं ने में अचानक डगता है तो इन सबसे छुटकारा पाने के लिए बाला जी कि अगर आप पुजार्श ना करत हैं तो वो सदे उत्त पर रहते हैं उनकी मदद करने के लिए कि आपके घर में हमेशा कलैका वाताओं रहता है किसी ने बुरा तंत्र किया है नजट लगी है तोटका किया है हमेशा चिंता क्रस्त रहते हैं लक्षमी कागमन नहीं हो रहा है परिशानी दिन बर दिन बढ़त बाला जी के उसे नदूर से बिंदी लगा के भी आप उसका कर सकते हैं उपाई बाला जी को चोला चड़ाने से बहुत प्रशन होते हैं और इससे आपको विशेश क्रिपा प्राप्त होती है उनकी अगर आप बंदिर जाके चोला नहीं चड़ा सकते तो आपने घर में ही ब बिंदी लगा दीजे इसे आपको जो भी कारी है लुप का वा वो अवश्य पूरा हो जाएगा बाला जी की कृपा पाने के लिए आपको लाल सिंदूर भी लेना है लाल सिंदूर नहीं है तो आप रोली भी ले सकते हैं आप उसे एक अटोरी में ले और एक हाथ में आप सीध के तेल का दिया भी लगा सकते हैं आएक करने के पस्चात आप अपने हतेली में रोली या सिंदूर लेके आप ओम हम हनुमते नमे इस मंत्र का आपको 108 बार जब करना है आप क्योंकि आपके हाथ में रोली है तो आप घड़ी नहीं देख सकते हैं इसलिए आप अपने मंद स आप इसका मंत्र 10 मिनट तक मंत्रो चारण कीजिए इससे आए जो रोली है सिंदूर है वो अभी मंत्रित हो जाएगा और इससे आप फिर अपने किसी भी काम में जाने से पहले इसका टिका लगाए घर के किसी सदश्य को बूरे स्वप नईत्या दिया आते हैं परेशान है बच्चा पढ़ने में मन नहीं लगता है परेशान है तो उसके माथे पे बिंदी लगा टिकी लगाई है इसकी करने से वो भाई मुक्त हो जाएगा और आपके घर में कोई नेगेटिवीटी है वो स्वत्या खत्म हो जाएगी आप जब भी से बाहर जाएं तो आप इसे बि कारे के लिए भी इसे प्रियोग में ले सकते हैं घर से बाहर किसी काम के लिए आपको जाना है कोर्ट केस है या कोई और भी बड़ा व्यापारा कारे शरू करने जा रहे हैं तो भी इसका प्रियोग कर सकते हैं आप उपाई अवश्य करें इससे आपको बहुत फाइदा होगा और इसे आप शेयर भी करें ता कि और लोगों का भी भला हो और आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो सब्सक्राइब अवश्य करें धन्यवाद